गुड मुदिकेर मॉर्णिंग प्रेंड्स, आएम नीता जन प्रों मॉंबल, आज मैं आपको सिल्वर डिप के बारे में बताने जारी हूँ कि सिल्वर डिप, अमारे चांदी के बरतन सारे क्लीन हो जाते हैं, चाया हमारे मंदीर के बरतन है, पूजा के बरतन है, छोटी सिल्वर डिप से, वो कितने अथ्वी क्लीन हो जाते हैं, यह देखिए, यह कितना घंदा हो रहा है, यह सब इतने काले काले हो गया है, यह सम लग डेली यूज करते हैं, इनकी वज़े से यह सब काले हो गया है, इनकी चमक थोड़ी डल हो गया है, यह पूरा गंदा हो गया वह बतन करने रे फाकिस में उसमें जाल दो क्योंकि यह re-useable है, जब तक यह पूरा काला नहीं हो जाते हैं यह दिखिए अग्धम white है इसमें transparent है यह पानी के जैसा है यह जब यह पूरा काला हो जायेगा एकडम काला हो जाना चाहिए यह, तब हम लोग इसको यूज नहीं कर पाएंगे, अध Settings एक लोग सकू बार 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 यूज कर सकते हैं तब भी आपको दिखाती हूँ यह देखिए, यह एकडम काला है यह देखिए एक की बार में खाली ऐसे करते से यह पूरा clean हो जाएगा अब यह दिखिए यह पूरा कर लेक के दिखिए एकदम clean clean, खाली एक बार यह किया एक बार और यह clean यह दिखिए ब्लैक यह एकदम clean यह black दिख रहे है, यह दिखिए एकदम clean, यह black यह पूरा clean हो गया, यह दिखिए एकदम clean हो गया अब यह गिलास, यह हमारा मंदिर का, जिसमें हम जल और चनल लेता हैं, खाली एक बार किया और एकदम clean, दिखिए यह पूरा black यहा से, खाली एक बार यह से करने कर, और यह clean, यह दिखिए दोनों में फर्क भी देख सकते हैं, अब इसको करते हैं। सिर्फ इतना ही करना है, और मैंने एक ही बार लिया, एक ही बार लते से, पूरा clean हो रहा है। स्क्रबर है, उसको एक ही बार दुगा है उसमें, सिल्वर डिप के liquid में, और देखो इतना सारा मैंने बर्थन कर दिए। अब आपका वेस्ट भी नहीं होता है वो चीज, अभी ये liquid ऐसा ही है देखो, मैंने एक ही बार लिया है। अब ये थाली clean करोंगे, ये थाली देखिए, थाली पूरी गंदी हो रही है। और black हो रही है। अब clean करके देखाते हैं। अब हलका सभी आप करेंगे ना। तब ही आप देखिए। पूरे चमक गए। अब नए हो ऐसे हो है। ये हमारा जयल और चंदन लेते हैं आम लोग इसमें। उनको देखिए। ये थाली देखिए। पूरी चमक गए। ये लिक्विड देखिए जिसमें मैंने प्लेट में खाला था और भी इतना का इतना ही। इसमें सभी एक बार मैंने डिक किया और फिर कर दे। अब इसको लिक्विड का फिर से डाल जीए। कि हमारा वैस्ट नी हो था थाली एक की बार मने लेखने को और कर दिया और यह था पूरा है कि सबस्च तेखे अब तो Richtा नवी कितनी अचतों झाल झाल झाल